आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आप सभी का हमारे YouTube channel JeevanKiDhaara पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में कार्तिक मास महात्म का तीसरा अध्याय सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से भगवान श्री हरि की कृपा से मनुष्य की प्रत्येक मनोकामना पूर्ण होती है। धनपति कुबेर की कृपा उन पर सदैव बनी रहती है। कथा महत्तम सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। तीसरा अध्याय सागर पुत्र शंखासुर द्वारा वेद मंत्रों का हरण। सत्यभामा बोली, हे भगवान, आप तीनों कालों के जानने वाले हैं। आप काल स्वरूप हैं और सब कालों के समान हैं। तब फिर आप कार्तिक मास को ही इतना श्रेष्ठ क्यों मानते हैं? हे देव, इसी प्रकार सब तिथियों में एकादशी और सब महीनों में कार्तिक का महीना ही आपको क्यों प्रिय है? इसका कारण बताइए। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे कांते, तुमने बड़ा अच्छा प्रश्न किया है। इस विषय में एकाग्रचित्त होकर राजा वेणु के पुत्र पृथु और महर्षि नारद का पूरा संवाद सुनो, जिसे पहले महाराज पृथु ने नारद जी से पूछा था। तब नारद जी ने कार्तिक मास की महिमा बतलाई थी। नारद जी बोले, पहले समय में त्रिलोकी को मथ डालने वाला सागर का पुत्र शंखासुर नामक राक्षस पैदा हुआ था। उसने अपने पराक्रम से संपूर्ण देवताओं को जीतकर स्वर्ग से निकाल दिया तथा इंद्रादि संपूर्ण लोकपालों के अधिकार अपने हाथ में कर लिए। सब देवता शंखासुर के भय के मारे अपने अपने स्त्री पुत्र आदि को साथ लेकर बहुत वर्षों तक समेरु पर्वत की गुफाओं में रहे। तब शंखासुर ने विचार किया कि मैंने देवताओं को जीत तो लिया है, परंतु वे अब भी बहुत बलवान मालूम होते हैं। अब मैंने जान लिया है कि वे सब वेद मंत्रों से युक्त हैं, इसी से वे बलवान हैं। अतः उनके वेद मंत्रों का हरण कर लिया जाए तो वे सब ही बलहीन हो जाएंगे। ऐसा सोचकर शंखासुर सत्यलोक में गया, जहां भगवान उस समय सोए हुए थे।
उसके मन में चोरी की इच्छा थी। इस कारण जब वह वेदों को चुराने लगा, तब बीजों सहित वेद मंत्र भी उसके भय के कारण इधर उधर पानी में छिपने लगे। तब शंखासुर उन्हें खोजता हुआ समुद्र के अंदर विचरने लगा, परंतु उसे वेद मंत्र इकट्ठे नहीं मिले। उधर ब्रह्मा जी सब पूजन सामग्री लेकर सब देवताओं के साथ बैकुंठ लोक में भगवान विष्णु की शरण में गए। वहां भगवान को जगाने के निमित्त ब्रह्मा जी मधुर वाणी में गाने बजाने लगे और गंध, धूप, दीप आदि से बार बार पूजन करने लगे। उनकी पूजा से संतुष्ट होकर भगवान ने नेत्र खोले। तब सब देवताओं ने सहस्त्र सूर्य के समान कांति वाले विष्णु भगवान के दर्शन किए। तत्पश्चात सब देवताओं ने षोडशोपचार से पूजा की। फिर साष्टांग दंडवत करके पृथ्वी पर गिर पड़े। तब तो प्रसन्न होकर भगवान उनसे कहने लगे, हे देवगणों, मैं तुम्हारे पूजन, भजन, कीर्तन आदि कार्यों से बहुत प्रसन्न हुआ हूँ। आप लोगों की मनोकामना मैं पूर्ण करूँगा, यही वर देता हूँ। और कहा, अश्विन शुक्ल पक्ष की एकादशी से लेकर देव उठावनी एकादशी तक जो भी मनुष्य ब्रह्म मुहूर्त में प्रातःकाल तुम्हारी तरह मेरा भजन और कीर्तन तथा पूजन करेंगे, वे सब मुझे प्यारे होंगे और मुझे प्राप्त करेंगे। पाद्य, अर्घ, आचमनीय आदि की जो सामग्री एवं पूजा का सामान तो मेरे निमित्त लाए हो, वह अनंत गुणकारी होकर तुम्हारे लिए उत्तम फलदायक होंगे। तुम्हारे यहाँ आने की सब बातें मुझे ज्ञात हो गई हैं। शंखासुर जिन वेदों को हर कर ले गया है, वे सब और शंखासुर अभी जल में ही स्थिर हैं। इसलिए मैं शंखासुर को मारकर वेदों को ले आऊंगा। भगवान कहने लगे, अब से लेकर बीज मंत्र समेत सब वेद प्रतिवर्ष कार्तिक के महीने में सदा जल में निवास करेंगे। मैं आज से मत्स्य रूप धारण कर जल में रहूंगा।
तुम लोग भी सब मुनियों को साथ लेकर मेरे साथ आओ। इन दिनों में इस लोक में जो मनुष्य प्रातः काल उठकर स्नान करेंगे, वे निश्चय यज्ञांत स्नान के फल को प्राप्त होंगे। भगवान ने कहा, हे देवराज इंद्र, जो लोग कार्तिक मास में नियम पालन करें, उनको तुम मेरे लोक में पहुंचा दिया करो और उनकी सब आपत्ति तथा विघ्नों से रक्षा करना। हे वरुण, तुम उनको पुत्र पौत्र आदि देते रहो। हे धनपति कुबेर, तुम उनकी धन धान्य से वृद्धि करते रहना, क्योंकि कार्तिक का व्रत करने वाला जीवन से मुक्त हो जाता है और वह मेरा ही स्वरूप धारण कर लेता है। और हे अनंत देवताओं, जो जन्म से मरण तक इस उत्तम व्रत का नियम पालन करता है, वह तुम्हारा भी पूज्य है। तुम लोगों ने मुझे एकादशी के दिन जगाया है, इसलिए यह तिथि परम पवित्र है और सदा मनाने योग्य है। यह तिथि मेरे लिए परम प्यारी है। हे देवगणों, विधि पूर्वक किए गए ये दोनों व्रत प्रत्येक प्राणी को मेरे ही समीप पहुंचा देते हैं। इनके समान ना कोई तीर्थ है, ना कोई दान है और ना कोई व्रत है जो स्वर्ग को दे सके। इति कार्तिक महात्म्य तीसरा अध्याय समाप्त। बोलो विष्णु भगवान की जय। बंधु, भगवान श्री हरि की कृपा आप वे आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।